एक चीज हमेशा ध्यान रखिए कि जीवन में कभी भी अपनी खुशियों को पोस्टपोन मत करिए। हम अक्सर अपनी लाइफ में इस तरह के प्लान बनाते रहते हैं कि आ, मेरा जब ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स आ जाएंगे या मेरा किसी कंपटीशन में सिलेक्शन हो जाएगा या मेरा यूपीएससी में सिलेक्शन हो जाएगा, मेरा इंजीनियरिंग में सिलेक्शन हो जाएगा या मेरा बिजनेस बहुत ज़बरदस्त चलेगा, तो उस दिन मैं अपनी लाइफ में खुशियां एंजॉय करूंगा या मैं खुश होऊंगा। हम इस तरह के प्लान बनाते रहते हैं और अपनी खुशियों को पोस्टपोन करते रहते हैं। ये निहायत ही गलत तरीका है। अपने जीवन के अंदर कभी भी खुशियों को पोस्टपोन मत करें। उसके कारण अगर हम अपनी लाइफ में खुशियों को पोस्टपोन करते चले जाते हैं कि नहीं तब करेंगे तब करेंगे, तो आपका माइंड है वो कंटिन्यूअसली वर्क करता रहता है। क्योंकि माइंड को रिलैक्सेशन कब मिलता है उसको हमें समझना पड़ेगा कि जब भी हम कोई भी काम करते हैं तो जैसे ही हम काम को शुरू करते हैं, हमारा माइंड जैसे ही हमारे सामने कोई प्रॉब्लम आती है, हमारा माइंड उस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। जैसे ही हम कोई टारगेट देते हैं हमारे दिमाग को, हमारा दिमाग उस टारगेट को सॉल्व करता है, उस टारगेट को अचीव करता है। जैसे ही टारगेट अचीव होता है, हमारे दिमाग के अंदर सेंस ऑफ कंप्लीशन क्रिएट होता है, और जैसे ही सेंस ऑफ कंप्लीशन क्रिएट होता है हमें बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड फील होता है। और उस सेटिस्फाइड फीलिंग जब आती है उस दरमियान हमारे दिमाग के अंदर सिरोटोनिन और डोपामिन का लेवल बढ़ता है, हमारे दिमाग के अंदर खुशी का स्तर बढ़ता है और हमारा दिमाग पूरी तरह से रिलैक्स होता है। और जैसे ही दिमाग रिलैक्स हो जाता है हमें बहुत ही ज्यादा अच्छी अच्छी फीलिंग्स आनी शुरू हो जाती है। तो जैसे ही हम ये बोल देते हैं कि हाँ ये टारगेट कंप्लीट हो गया, तो दिमाग आपका रिलैक्स हो गया, अब नई प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपका दिमाग तैयार हो गया है। लेकिन अगर मान लीजिए कि मैंने ये प्लान कर लिया कि भाई एक साल बाद ही मैं खुश होऊंगा, दो साल बाद ही मैं खुश होऊंगा, जीवन में जब ये हो जाएगा तभी मैं खुश होऊंगा, तो हमारा जो दिमाग है वो लगातार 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 काम करता रहता है, क्योंकि उसके अंदर जो सेंस ऑफ कंप्लीटनेस है, किसी भी काम को खत्म करने की जो कंप्लीटनेस है वो तो आ ही नहीं रही। आपका दिमाग कंटिन्यूअसली वर्क कर रहा है, लगातार काम कर रहा है। जब दिमाग आपका लगातार वर्क कर रहा है, काम कर रहा है, तो माइंड के अंदर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस क्रिएट होता है। उसके कारण आपके जो हैप्पीनेस हार्मोन के जो न्यूरॉन्स है, उन न्यूरॉन्स की जो बायोकेमिस्ट्री है वो प्रभावित होती है, न्यूरोकेमिस्ट्री प्रभावित होती है और आपके अंदर हैप्पीनेस हार्मोन्स का लेवल कम हो जाता है और जो आपके अंदर अच्छी अच्छी फीलिंग है वो तो हो जाती है खत्म। अब आप हर वक्त टायर्ड फील करते हो, थके थके से महसूस करते हो, और उस थकावट के कारण आप अपना जो पूरे दिन का काम है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से नहीं कर पाते। और जब आप काम अच्छे तरीके से नहीं कर पाते, आपकी परफॉर्मेंस घटती है। परफॉर्मेंस फिर आपके अंदर एक और नया स्ट्रेस क्रिएट कर देते हैं, क्योंकि आपके डे टू डे लाइफ के टारगेट्स भी अचीव नहीं हो पा रहे होते। तो अपने आप को इस तरह की उलझन के अंदर मत उलझाइए, अपनी किसी भी प्रकार की हैप्पीनेस को किसी भी सूरत में पोस्टपोन मत करिए। अपने डे टू डे लाइफ के छोटे-छोटे टारगेट सेट करिए, छोटे-छोटे काम सेट करिए कि हाँ ये काम पूरा हो गया ना, मजा आ जाएगा, ये छोटा सा काम खत्म कर लिया दो घंटे का, बढ़िया मजा आ गया। अच्छा सामने कोई ग्राहक आ रहा है हमारे पास में, ग्राहक से हम इंटरेक्ट कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, अच्छा इसको बहुत अच्छे से अपन ने कन्विंस किया, इसको सेटिस्फाइड कर दिया, वाह यार मजा आ गया। अपने आप को ये बार-बार बताइए। आप कोई भी टॉपिक खत्म कर रहे हैं, वाह यार मजा आ गया, आज तो आनंद आ गया।
ये हमें अपने आप को बताना भी बहुत जरूरी होता है और छोटे-छोटे टारगेट सेट करने बहुत जरूरी होते हैं ताकि हमारा दिमाग है वो एक्टिवेट हो, उसके बाद में हमारा दिमाग रिलैक्स हो, एक्टिवेट हो, हमारा दिमाग रिलैक्स हो। जैसे हम गाड़ी है, उस गाड़ी को अगर लगातार लगातार चलाते ही चले जाएंगे, गाड़ी को बीच में रेस्ट नहीं देंगे, तो गाड़ी का इंजन भी क्या हो जाता है, एग्जॉस्ट हो जाता है। और जब एग्जॉस्ट हो जाएगा तो गाड़ी का इंजन फिर काम मांगने, मांगने लग जाएगा, गाड़ी का इंजन बीमार पड़ जाएगा। वही हमारा दिमाग है। अगर आप अपनी हैप्पीनेस को पोस्टपोन्ड कर रहे हो, आप अपनी लाइफ के टारगेट्स हैं उनको पोस्टपोन्ड करते जा रहे हो, हैप्पीनेस हमारा इंस्टेंट टारगेट है, हर एक क्षण का टारगेट है, हर एक मिनट का टारगेट है, हर एक घंटे का टारगेट है, हर दिन का टारगेट है, हर दिन का लक्ष्य है हमारा कि आज तो बड़ा आनंद आया, बड़ा मजा आया। अपने आप को छोटे-छोटे काम के अंदर ही डिवाइड करिए, अपनी हैप्पीनेस को गलती से भी पोस्टपोन नहीं मत करिए। ये आपके दिमाग में हैप्पीनेस हार्मोन को कम करने का तरीका है। बढ़ाना चाहते हो पोस्टपोन करना बंद कर दो। अपने जीवन के हर एक पल को पूरी तरह से आनंद के साथ बिताने का कोशिश करो। हर एक पल के अंदर पूरी तरह से अपने आप को एंगेज करो। हर पल को पूरे ही सेटिस्फैक्शन के साथ में उस कार्य को खत्म करो ताकि आपका माइंड रिलैक्स होना स्टार्ट हो और आपके दिमाग के अंदर हैप्पीनेस हार्मोन का लेवल बढ़े, खुशी बढ़े और आपके दिमाग का जो एग्जॉस्ट होने का प्रोसेस है ना, वो प्रोसेसर भी आपका कम हो और आप अच्छा।